नमश्कार दोस्तों फिनॉमनल गुरुजी यूटीब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं सैमसंग गलेक्सी के M-Series और F-Series के स्मार्टफोन और उसमें आप कैमरा कटाउट को हाइड करना चाहते हैं। अगर आप कोई एप ओपन करें तो उसमें कैमरा कटाउट हाइड हो जाए। यानि कि नौच आप हाइड कर पाएं। तो आज के वीडियो में आपको यह बताने वाले हैं किस तरीकी से आप यह नौच को हाइड कर सकते हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं तो इसके लिए दोस्तों आपके पास स्मार्टफोन में होना चाहिए One UI का लेटिस्ट वर्जन और साथ में दोस्तों ये जो One UI है फुल वर्जन होना चाहिए, कोर वर्जन पर ये वर्क नहीं करेगा दोस्तों ये गुड़ लाक का एक फीचर है तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल करना होगा मल्टी स्टार तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मल्टी स्टार को इंस्टॉल कर रखा है सिंपली दोस्तों आप इसे उपन करेंगे यहाँ पर जैसे ही आप इसे उपन कर देते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा अब दोस्तों नीचे स्क्रॉल कर गाएंगे तो लास्ट में आपको एक आप्शन मिलेगा दे एप साइस स्ट्वेस टू केमरो होल तो सिंपली दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे प्लिक करने बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी अप्स देखने को मिल जाएगी अब दोस्तों आप कैम्रा काटाउट हाइट करना चाहते हैं किस अप पर तो आप यहाँ पर select कर सकते हैं तो उस app में आपको notch जो है hide देखने को मिलेगा तो यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर Amazon को select कर सकते हैं और जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे किसी भी app पर यहाँ पर आपको तीन option मिलेंगे आपको simply last वाले option पर click करना है जिसमें लिखा है not overlap with the camera area तो simply इसमें click करना है और ok कर देना है इसी तरी दोस्तों आपको और बहुत सारी जो आपके पास app हैं आप select कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हम एक app को और select कर लेते हैं जो की है file manager और इसमें भी हम दोस्तों वही feature को हम enable कर देते हैं आप Amazon open करके देख सकते हैं camera cutout दोस्तों hide हो चुका है और अप दोस्तों file manager को open कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हमने file manager को open किया तो उसमें भी आपको notch hide देखने को मिलेगा तो इस तरीके से दोस्तों आप इसे apply कर सकते हैं और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि यह सभी app में यह जो फीचर है apply हो यानि कि आपको notch hide देखने को मिले तो height notch करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर एक option मिलता है apply all apps simply दोस्तों करके or not overlap with the camera area इस पर click करके ok कर देना है दोस्तों आप सारी app दोस्तों आपको cut out जो है camera cut out देखने को नहीं मिलेगा यानि कि वो hide हो जाएगा तो दोस्तों इस तरीके से आप इसका use कर सकते हैं बहुत आसानी से तो उमीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफी helpful रहेगा आएसे इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक कर लिजे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई